साथियों, मैं यहाँ से रोज़ निकलता हूँ इस रोड के साइड से तो मैंने देखा कि एक ngo जो है कुछ बच्चों को रोड के किनारे पढ़ा रहा है। फिर मैंने उनसे बात की तो मुझे पता लगा कि ये बच्चे गरीब हैं या किसी के माता पिता शिक्षित नहीं हैं या कोई बहुत ज़्यादा पिछड़े वर्ग से है या पैसों की कमी की वजह से ये बच्चे क्लासेस नहीं कर पाते हैं, कोचिंग नहीं ले पाते हैं, ट्यूशन नहीं ले पाते हैं। तो ngo इनको यहाँ पर फ्री में क्लासेस पढ़ाता है दो घंटे। मुझे लगा कि क्यों ना इन बच्चों के चेहरे पर खुशी लाने के लिए कुछ किया जाए और मुझसे जो एफर्ट्स बना मैंने इन बच्चों के एक एक गिफ्ट्स और कुछ बिस्किट्स दिए खाने के लिए। सच बताऊँ तो मुझे बहुत खुशी मिली और मुझे लगता है कि शिक्षा जीवन में बहुत ज़रूरी है ताकि इंसान शिक्षित हो करके, बड़ा हो करके अपने समाज के लिए कुछ अच्छा कर सके, अपने अधिकारों को जान सके और इससे ही हमारे राष्ट्र का निर्माण होगा और हमारे देश का विकास होगा। साथियों, ये ज़रूरी नहीं कि हम गरीब हैं कि अमीर हैं या किस वर्ग से आते हैं। शिक्षा अगर हमारे अंदर ग्रहण करने की चाहत है तो हम शिक्षित बन सकते हैं, ज्ञानी बन सकते हैं। रणभूमि में अगर अर्जुन के साथ भगवान श्री कृष्ण ना होते तो शायद वो कर्ण से कभी जीत नहीं पाते। तो मेहनत से इंसान कर्ण जैसी विद्या भी हासिल कर सकता है। और एकलव्य का उदाहरण महाभारत में सबसे बड़ा उदाहरण है कि अगर हम पिछड़े वर्ग से हैं, वंचित हैं, गरीब हैं, तो भी अगर हमारे अंदर इच्छा है तो हम शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं।